मैं संजय कुमार दीक्षित, वरिष्ठ पत्रकार, Vedant Bhakti चैनल। आज हमारा विषय जो है वो ये है कि ज्ञानवापी जो मामला था उसके ऊपर कोर्ट का निर्णय। मित्रों, ये निर्णय जो आया है कोर्ट का वो बिल्कुल सही है और लेकिन जो मुस्लिम भाइयों द्वारा या मुस्लिम पक्ष के द्वारा जो दलीलें दी जा रही हैं वो बहुत गलत हैं। होता ये है कि हमारे यहाँ पर सारे मुस्लिम एक जैसे नहीं हैं, ऐसा हम सब लोगों को बताया जाता है और हम लोग ऐसा ही समझते भी हैं। लेकिन वो मुस्लिम जो कोर्ट पर विश्वास रखते हैं, कोर्ट के डिसीजन पर विश्वास रखते हैं, वो मुस्लिम शांत क्यों हो जाते हैं? इस ऐसे समय में जब कोर्ट ने एक निर्णय दिया, उसमें ओवैसी जैसे लोग अपनी भाषा का इस्तेमाल करते हुए और हिंदू और मुस्लिम के बीच में लड़ाई लाना चाहते हैं। आज हिंदू समाज के अंदर एक बहुत बड़ा मैसेज जा रहा है इस बात से कि भाईचारा जो शब्द इस्तेमाल अधिकतर प्रायः किया जाता रहा है, वो हिंदुओं को चारा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। ऐसी संदेश ओवैसी जैसे लोग या विपक्ष के बहुत सारे नेता कोर्ट के निर्णय के बाद दे रहे हैं और वह जनमानस के दिमाग में बैठ भी रहा है, जो गलत है। देखिए, हम भारत का विभाजन जो हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, वो धर्म के आधार पर हुआ था। उनको मुस्लिम कंट्री मिल गए, वो दो भागों में बट गए, वो एक अलग इशू है। लेकिन धर्म के आधार पर अगर निर्णय हुआ था, अब मुसलमानों को जो भारत में रह रहे हैं उनको बहुत सम्मान, बहुत कुछ हिंदू समाज ने दिया। लेकिन आज हिंदू समाज को मुस्लिम समाज क्या दे रहा है? एक भी जगह पर कहीं पर भी उन, उनकी सहृदयता जो होती है वो कहीं पर भी नहीं आई, दिखाई नहीं दी। ना उन्होंने किसी भी चीज़ को एक भाई और जो एक संवेदनशील रिश्ता हम लोग हिंदू और मुस्लिम और अन्य समाज के लोगों के बीच में है, अन्य पंथों के बीच में है, उन्होंने कभी भी बनने नहीं दिया। और आज भी वो सत्य के, सत्य को असत्य साबित करके और उन चीज़ों पर जो अत्याचार उन्होंने पहले किए थे उनको वो सही साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी को धर्म ग्लानि बोला जाता है, जब असत्य को स्थापित कर दिया जाए लोगों के बीच में। और ये लड़ाई जो ज्ञानवापी से आरंभ हुई है, ये सत्य और असत्य की लड़ाई है, जिस पर मैं पूरी तरह के पूरे विश्वास के, आत्मविश्वास के साथ मैं बोल सकता हूँ कि इसमें सत्य की विजय होगी ही, जिस तरह से राम जन्मभूमि प्रकरण में हुई थी। दोस्तों, अगर आपको मेरी बात सही लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।